Hello friends, welcome to my channel hashtag creative arti porwal. दोस्तों, सभी नीट स्टूडेंट्स के लिए नीट counselling को लेकर एक बड़ा अपडेट आया है। दोस्तों, आपको बता दूं, 1200 सरकारी मेडिकल कॉलेज की सीटें और 900 प्राइवेट सीटें इस बार एडमिशन के लिए रखी गई हैं। तो दोस्तों, पूरी अपडेट आपको विस्तार से बताती हूँ, लेकिन इसके पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या नए हैं मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि सारी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपको मेरे चैनल पर मिल सके। तो चलिए दोस्तों, आपको बता दूं, दोस्तों एमसीसी की ऑफिशियल वेबसाइट पर अभी तक counselling का शेड्यूल रिलीज़ नहीं किया गया है, लेकिन ऑल इंडिया कोटा को छोड़कर State Quota की तरफ से अलग-अलग स्टेट में counselling शुरू हो गई है। इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से, अ, जो है गुजरात में counselling स्टार्ट हुई, उसका शेड्यूल दिया, और अब पटना की बारी है। तो पटना की तरफ से ये न्यूज़ आई है कि सरकारी मेडिकल कॉलेजों की 1200 और प्राइवेट की 900 सीटों पर एडमिशन होगा। अब तक बिहार को नहीं मिला नीट का रिजल्ट। तो जब तक जो है नीट का रिजल्ट जो है बिहार संयुक्त प्रतियोगिता प्रवेश परीक्षा परिषद को प्राप्त नहीं हुआ है, राज्य की 85% सीटों पर एडमिशन के लिए बीसीईसीबी counselling प्रक्रिया आयोजित कराता है। तो एनटीए की ओर से जैसे ही रिजल्ट मिल जाएगा, तुरंत counselling के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया पूरी कर दी जाएगी। और इस बार M C C dot N I C dot I N पर जाकर केंद्रीय कोटे के तहत एडमिशन के लिए counselling में शामिल हो सकेंगे। हालांकि अब तक एमसीसी ने कोई भी counselling की तिथि जारी नहीं की है। और दूसरी चीज़, मेडिकल और इंजीनियरिंग में दोनों में 33% सीटें लड़कियों के लिए आरक्षित कर दी गई हैं। यानी अब जो है पहले जैसे संघ लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा में अब किसी भी वर्ग की लड़की के सफल होने पर आगे की तैयारी के लिए 1 लाख रुपए और बिहार लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा पास करने वाली महिला को 50,000 रुपए की सहायता देने का फैसला लिया गया है। तो सरकार ने इंटर पास अविवाहित लड़कियों को 25,000 और स्नातक पास अविवाहित या विवाहित महिलाओं को भी 50,000 रुपए का प्रोत्साहन भत्ता देने का महत्वपूर्ण फैसला लिया है। तो ये बिहार पटना की तरफ से एक इम्पोर्टेंट official update आया है जो सभी नीट स्टूडेंट्स के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो हर लेटेस्ट अपडेट के लिए, चाहे वो किसी भी स्टेट की हो, चैनल से जुड़े रहिएगा। Thank you.